टोड़े वी विल्ट डिस्कस अबाउट डेसिमल नंबर्स डो प्रकार के होते हैं फर्स्ट टर्मिनेटिंग एंड सेकंड नौन टर्मिनेटिंग टर्मिनेटिंग में ऐसे नंबर्स होते हैं जिसका रिमेंडर जीरो यनि अगर हम एक्जांपल है 1 upon 2, 1 upon 5, 1 upon 8 ये numbers ऐसे हैं जिसका अगर हम divide कर रहे हैं तो remainder 0 होगा It means decimal के बाद जो numbers होंगे वो finite numbers होंगे जैसे 0.05 या 0.5, 0.25 यनि point के बाद जितने भी numbers होंगे वो finite numbers होंगे तो वो होगा आपका terminating, terminate हो जारे numbers यनि always remainder 0 and terminating numbers ठीक है तो terminate में हमेशा remainder 0 होगा और decimal के बाद numbers जो होंगे वो finite होंगे अब बात करते हैं हम non-terminating की तो non-terminating and repeating and sometimes we call recurring ओके तो non-terminating यनि यहाँ पे साफ मतलब निकल रहा है कि उसमें terminating था और इसमें non-terminating हो रहा है उसमें point के बाद number finite थे और इसमें point के बाद number infinite होंगे वहाँ पे remainder 0 होता था और यहाँ पे remainder कोई जरूरी नहीं कि 0 हो even 0 होगा ही नहीं ठीक है तो यहाँ पे point के बाद जो numbers होंगे वो infinite होंगे मतलब not defined number defined होंगे जैसे 0.3333333 करके infinite तक जाएगा या 0.252525252525 तक ऐसे जाएगा तो ऐसे number जो completely divisible नहीं कुछ ने कुछ उसमें remainder आए तो वो होगा आपका non-terminating numbers इसको हम recurring numbers बोलते हैं and repeating numbers अब देखिए जो non-terminating numbers होते हैं वो two types से categorized किये गए first होगा आपका pure recurring and second impure recurring okay pure में क्या होता है कि point के बाद जो numbers होंगे वो repeating pattern में होंगे जैसे मैं आपको बताया 0.23232323232323 ऐसे बढ़ता जाएगा या 0.66666 करके ऐसे बढ़ता जाएगा यानि जितने भी number समझेवे repeating pattern में होंगे तो वो होगा आपका pure recurring ठीक है अब जितने number repeating pattern में होंगे उसके ओपर हम बार लगा देंगे एक horizontal line draw कर देंगे तो horizontal line यह सो करता है कि numbers जो है वो repeating में है कितने number repeating में है अब देखेंगे अगर example लेते हैं हम pure recurring की इसमें क्या होता है कि point के बाद numbers infinite तो होते ही हैं लेकिन सब irregular form में होते हैं जैसे 0.53261592 कुछ भी आ सकता है तो यह था आपका decimal numbers का partition terminating non-terminating terminating numbers जिसका remainder always 0 आया और non-terminating में जिसका remainder हो वो 0 ना हो तो यह था आपका decimal numbers अगली वीडियो में हम कुछ question solve करेंगे non-terminating numbers को rational number में कैसे convert करते हैं fraction के form में कैसे convert करेंगे करेंगे करेंगे